दोस्तों, paytm, Razorpay, Cashfree के दफ्तर में ईडी यानी कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने मारा छापा। वजह चाइनीज इंस्टेंट लोन ऐप है, जिस ऐप के बारे में पिछले कुछ महीनों से लगातार चर्चा हो रही है कि किस तरह से लोगों को लोन दे करके हरासमेंट करने के साथ-साथ लोगों को खुदकुशी करने पर भी मजबूर कर रही है। तो क्या कुछ है ये मामला, क्यों paytm, Razorpay और Cashfree के ऑफिसेज में जो है ईडी ने छापा मारा, इसी के बारे में आज हम डिटेल में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ED Chinese instant loan app के खिलाफ लगातार कार्रवाई कर रही है और इसी को लेकर के ईडी की टीम बेंगलोर पहुंची और वहां paytm, Razorpay और Cashfree के दफ्तर में छापा मारा। छापा क्यों मारा? क्योंकि इनके पेमेंट गेटवे को इस्तेमाल करके chinese loan app लोगों को लोन दिया करती थी और इसी को लेकर के जो है paytm, Razorpay और Cashfree के दफ्तर में ईडी ने छापा मारा और कई करोड़ रुपए का अमाउंट भी जब्त किया। जी हां, और अभी भी chinese loan app को लेकर के ईडी की कार्रवाई लगातार जारी है, क्योंकि पिछले कुछ महीनों से लगातार हमने चाइनीज इंस्टेंट लोन ऐप के बारे में बहुत सारी खबरें सुनी, बहुत सारी खबरें देखी, जिससे लोगों ने लोन तो लिया जरूर, लेकिन लगातार उन्हें हरासमेंट किया गया, मनमाने तरीके से चार्जेस वसूले गए, मनमाने तरीके से टैक्स लगाए गए, मनमानी तरीके से फीस लगाए गए। कई लोगों ने इन चाइनीज इंस्टेंट लोन ऐप की वजह से खुदकुशी भी कर लिया है। इसी वजह से ईडी आई हरकत में और हरकत में आने के बाद ईडी की टीम पहुंची बेंगलोर और बेंगलोर पहुंचने के बाद जैसे ही यह पता चला कि चाइनीज इंस्टेंट लोन ऐप की कंपनीज जो है पेमेंट गेटवे का इस्तेमाल कर रही थी, तो इसी वजह से paytm, Razorpay और Cashfree के दफ्तर में भी छापा मारा और वहां से भी बहुत सारी जानकारी इकट्ठा की। तो यही सारी वजह है, इन्हीं वजहों से इनके दफ्तरों में छापे पड़ रहे हैं। और बल्कि इस कार्रवाई को मैं बिल्कुल सही मानता हूं, क्योंकि चाइनीज इंस्टेंट लोन ऐप जो है हमारे देश में लोगों के साथ बड़ा अन्याय कर रही है। लॉकडाउन के बाद से ये लोग बड़ा तेजी से बढ़े और लोगों को लोन पर लोन तो दिया जरूर, लेकिन मनमाने तरीके से इन लोगों ने लोगों से वसूली की, जिसकी वजह से बड़ा लोगों का नुकसान हुआ है। तो ये कार्रवाई सही है और जो जो लोग, जो जो company in Chinese instant loan app को सपोर्ट कर रही थी, उन सारे लोगों पर भी कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। तो बस यही कुछ था paytm, Razorpay और Cashfree पर पड़े छापे की वजह। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेरी हो, सवाल हो, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें और इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।